नमस्ते मित्रों, मैं विनीत गोस्वामी आज उपस्थित हूँ बौद्ध दर्शन पे चर्चा को लेकर। आज हम क्या पढ़ेंगे? मुख्यतः शून्यवाद एवं प्रतीत्य समुत्पाद तथा चार आर्य सत्य। बाकियों के लिए हम बस पासिंग रेफरेंस देंगे क्योंकि उपरोक्त तीन ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है एग्जाम के हिसाब से। जब बदलाव होता है तो उस परिवर्तन को आत्मसात करने के प्रयास में नई विचारधाराएं, दर्शन इत्यादि भी पैदा होती हैं। बौद्ध दर्शन भी ऐसी ही प्रक्रिया की उपज है। भगवान बुद्ध ने अपने हाथों में एक महत्वाकांक्षी परियोजना को लिया और वो था इस संसार को दुख से मुक्त करना। इसके लिए उन्होंने अनंत की यात्रा शुरू की, फिर आखिर बोधगया में ज्ञान प्राप्त किया। सबसे पहले उन्होंने चार आर्य सत्य की खोज की, जो हैं दुख है, दुख समुदाय है, दुख निरोध है तथा दुख निरोध का मार्ग है। ये चार आर्य सत्य है। एक एक करके हम इनको समझेंगे। सबसे पहला कि दुख है। इसका मतलब ये है कि भगवान बुद्ध जिस कालखंड में पैदा हुए थे उस समय बहुत सारे कन्फ्लिक्टिंग व्यूज़ थे दुख पे। कुछ लोग दुख को सही मानते थे, कुछ लोग मानते थे कि दुख ही मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग है, हमें दुख का, दुख को, दुखों को स्वागत करना चाहिए। कुछ लोग बोलते थे कि नहीं, दुख है जो जीवन को कष्टप्रद बना देते हैं और मानव की जीवन को क्षमता को कम करते हैं। तो इस परिदृश्य में भगवान बुद्ध ने यह स्वीकारा कि हाँ, दुख तो है। सबसे पहली खोज उन्होंने यही की और इस तथ्य को स्वीकारा कि हाँ, दुख है। फिर दूसरा उन्होंने प्रश्न पे विचार करना शुरू किया कि जब दुख है तो उसका स्वरूप क्या है। तो भगवान बुद्ध को उत्तर मिला कि दुख का स्वरूप समुदाय के रूप में है, अर्थात दुख अकेले नहीं आते हैं बल्कि दुख एक प्रक्रिया के तहत आता है और उस प्रक्रिया को ही उन्होंने समुदाय कहा। इसका मतलब है कि दुख का कारण है और जिस चीज़ का भी कारण होता है वह बहुत सारे समुदायों में आता है, क्योंकि कारण का कोई और कारण होगा, फिर कारण के कारण का कारण होगा, फिर कारण के कारण के कारण का कारण होगा। तो इस तरीके से ये प्रक्रिया दूर तक जाएगी और एक बहुत सारे चीज़ों का एक समुदाय बन, बन जाएगा। इसलिए आ, उन्होंने जो दुख की प्रवृत्ति पे जो खोज की वो उसका नाम दुख समुदाय आ, कहा। और इस पर हम अभी और आगे चर्चा करेंगे कि दुख समुदाय क्यों कहते हैं और क्या क्यों उन्होंने इस प्रकार का नाम रखा, इस पर अभी हम और आगे चर्चा करेंगे। फिर तीसरा जो आर्य सत्य है, दो आर्य सत्य तो हम देख लिए कि दुख है और दुख समुदाय है, और तीसरा आर्य सत्य है कि हाँ, दुख का निरोध है, यानी कि दुख को हम ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, अब कई चीज़ें होती हैं जो होती तो हैं लेकिन उसे हम ख़त्म नहीं कर सकते हैं। जैसे क्या हम मृत्यु को टाल सकते हैं, मृत्यु को ख़त्म कर सकते हैं क्या? तो इसका उत्तर है नहीं।
लेकिन दुख के, भगवान बुद्ध के अनुसार दुख के संदर्भ में ऐसा नहीं है, हम दुख को ख़त्म कर सकते हैं। तो एक तथ्य उन्होंने स्वीकारा कि हाँ, दुख को हम ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि उनके समय में कई ऐसे विचार थे जो मानते थे कि हम दुख को ख़त्म नहीं कर सकते, जैसे नियतिवादी थे। शायद आपने सु, सुना हो, मक्खाली घोष करके थे एक विद्वान जिन्होंने जो कहते थे कि दुख ख़त्म नहीं किया जा सकता, दुख तो नियति है और नियति को हम ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन भगवान बुद्ध बोलते हैं कि नहीं, दुख का को हम ख़त्म कर सकते हैं। फिर चौथा आर्य सत्य है कि दुख निरोध मार्ग, अर्थात जो तीसरे आर्य सत्य में उन्होंने बोला कि दुख को ख़त्म कर सकते हैं, तो चौथे आर्य सत्य के थ्रू ये बता रहे हैं कि हम दुख को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, दुख को ख़त्म करने का क्या मार्ग है, ठीक है। और इसे ही, इस चौथे आर्य सत्य को उन्होंने दुख निरोध मार्ग कहा। इसी तो इस मार्ग में उन्होंने बताया कि हम दुख को अष्टांग मार्ग का पालन करके ख़त्म कर सकते हैं, और वो अष्टांग मार्ग हैं सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। ये आठ उनकी, ये आठ अष्टांगिक मार्ग हैं जिनका पालन करके दुख को खत्म किया जा सकता है। जैसे सम्यक दृष्टि का अर्थ है कि उचित दृष्टि या यथार्थ दृष्टि। यह मिथ्या दृष्टि का विपरीत शब्द है। यहाँ सम्यक दृष्टि का आशय चार आर्य सत्यों के यथार्थ ज्ञान से है। सम्यक संकल्प, संकल्प मतलब किसी चीज़ पे अड़ जाना, उस पर एकदम दृढ़ संकल्पित हो जाना। तो सम्यक संकल्प सभी इंद्रजन्य सुखों में आसक्ति का परित्याग तथा जीवन मात्र के प्रति प्रेम करने का दृढ़ संकल्प है। सम्यक वाक्य, इसका अर्थ है कि किसी के प्रति कठोर वचन न बोलना, झूठ न बोलना, चुगली न करना तथा निरर्थक वार्तालाप से बचना। सम्यक कर्मांत, हिंसा न करना, चोरी न करना, काम में मिथ्याचार से विरत रहना ही सम्यक कर्मांत है। सम्यक आजीव, ठीक प्रकार से आजीविका अर्थात उचित साधनों से जीवन यापन करना ही सम्यक आजीव है। वैसे ही सम्यक व्यायाम, इसका अर्थ है यथार्थ प्रयत्न। यह प्रयत्न दुष्प्रवृत्तियों के नियंत्रण एवं दमन तथा शुभ प्रवृत्तियों के उदय से संबंधित है। सम्यक स्मृति, निरंतर इस बात का स्मरण करना कि मानव जीवन अनित्य है, अपवित्र है। ऐसे स्मरण से आसक्ति दूर होती है और आध्यात्मिक उन्नति होती है। वैसे ही सम्यक समाधि, कुशल चित्त की एकाग्रता ही समाधि है। यह आर्य अष्टांगिक मार्ग का अंतिम सोपान है। यहाँ सभी प्रकार की चित्तवृत्तियों का निरोध हो जाता है एवं पुण्य प्रज्ञा की स्थिति प्राप्त हो जाती है। और इसी अष्टांगिक मार्ग के आचरण से दुखों की समाप्ति हो जाती है। क्योंकि क्या भगवान, बेसिकली भगवान बुद्ध का क्या प्रोजेक्ट है, वो चाहते हैं कि संसार से दुख खत्म हो। और दुख इसी क्रम में उन्होंने दुख के संदर्भ में चार सत्यों की खोज की, जिन्हें चार आर्य सत्य हम कह सकते हैं। पहली, पहला क्या कि हाँ दुख है, उन्होंने इस तथ्य को स्वीकारा। दूसरा आर्य सत्य क्या है? दूसरा आर्य सत्य है कि इस दुख का समुदाय है, यानी कि दुख अकेले नहीं आते हैं बल्कि दुख अपने कारणों सहित आता है। हम आगे इसके बारे में और चर्चा करेंगे। फिर तीसरा है दुख निरोध, अर्थात दुख को हम ख़त्म कर सकते हैं। और चौथा है दुख निरोध मार्ग, अर्थात इस दुख निरोध को ख़त्म करने का एक मार्ग है जो अष्टांगिक मार्ग है। अब इतनी चर्चा हम करने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को दुख समुदाय को समझने में दिक्कत हुई होगी, चलिए इसे समझते हैं। दुख समुदाय को समझाने के लिए भगवान ने प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत दिया। संसार की प्रत्येक चीज़ का कोई ना कोई कारण अवश्य होता है, अतः दुख का भी कारण है। इन कारणों को ही भगवान बुद्ध ने द्वादश निदान कहा है। द्वादश मतलब बारह और निदान मतलब कड़ियाँ, अर्थात बारह कड़ियाँ, अर्थात उनके इस दुख सिद्धांत की बारह कड़ियाँ हैं। हम अभी क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं कि भगवान के चार आर्य सत्य, उनका दूसरा आर्य सत्य की दुख समुदाय। दुख समुदाय में हम पढ़ रहे हैं कि क्यों दुख समुदाय के रूप में आते हैं, उसके कारण को हम जान रहे हैं। अगर एक बार जान लेंगे, हम क्यों जान रहे हैं, अगर एक बार जान लेंगे तो हम दुख को कैसे ख़त्म ख़त्म कर पाएंगे इसके बारे में भी हम जान पाएंगे। ठीक है, तो इसलिए हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं। और जो दुख समुदाय का सिद्धांत भगवान ने दिया है उसी को आ, उसी को वैज्ञानिक शब्दावली में प्रतीत्य समुत्पाद कहा जाता है। प्रतीत्य समुत्पाद का आशय है कि किसी चीज़ का अवलंबन लेके किसी अन्य चीज़ का उत्पन्न होना, अर्थात कि किसी एक कारण से दूसरे कारण की उत्पत्ति, अर्थात कार्य से कारण की उत्पत्ति, इसी को प्रतीत्य समुत्पाद कहा जाता है। तो भगवान इसके माध्यम से ये दिखाना चाहते हैं कि दुख जो है वह कारणों में आता है, अर्थात दुख का कारण होता है। अब देख, अब, अब देखते हैं कि दुख के क्या कारण होते हैं। सबसे पहले वो बताते हैं कि दुख का सबसे पहला कारण जो है वह अविद्या है। अविद्या का अर्थ है अज्ञान, अर्थात क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या उचित है, क्या अनुचित है, इसी का अज्ञान तो अविद्या है ना। और इसी अविद्या को जब हम प्रेरित होकर कोई कार्य करेंगे तो संस्कार पैदा होंगे। अर्थात कि जब हम कोई कार्य जो नहीं करना चाहिए उसको हम करेंगे तो उससे क्या होगा, हमारे कर, हमारे कर्मों के फल में वो कार्य भी जुड़ जाएगा और वो जो कार्य के फल हैं वो एक निश्चित तरीके से हमारे जीवन को दिशा देना शुरू कर देगा और इससे हमारा जीवन जो है वो एक निश्चित दिशा में आगे बढ़ने लगेगा। और यही तो द्वादश निदान है भगवान बुद्ध का प्रतीत्य समुत्पाद।
तो सबसे पहले अविद्या है मुख्य जड़ जो है अविद्या अविद्या से ही सारे दुखों की उत्पत्ति होती है। तो कैसे होती है, इसके हम क्रम को समझते हैं। तो अविद्या है, इससे संस्कार उत्पन्न होता है। संस्कार का अर्थ है कर्म संस्कार, अर्थात संस्कारों के रूप में पूर्व जन्म के संचित कर्म। पूर्व जीवन की प्रवृत्ति के रूप में संसार संस्कार को माना जाता है। अतीत जीवन के कर्मों के प्रभाव के कारण ही संस्कार निर्मित होते हैं। फिर इस संस्कार से जो तीसरा बारह कड़ियों में से जो तीस, तीसरी कड़ी है वह विज्ञान, वो पैदा होती है। विज्ञान क्या है? विज्ञान विज्ञान है किसी चीज़ को, किसी चीज़ का पुंज। जैसे कि दीपक जलता है तो दीपक का जो लौ होता है उसे हम एक तरह से विज्ञान कह सकते हैं, क्योंकि उसका एक मटेरियल फॉर्मेशन नहीं हुआ है, भौतिक उसकी संरचना अभी नहीं बनी है। हम उसे संस्कार इसीलिए कह, इसीलिए उसे हम विज्ञान कहते हैं। तो सबसे पहले अविद्या, अविद्या से पैदा हुई संस्कार, फिर संस्कार से विज्ञान पैदा हुआ, और फिर इस विज्ञान से पैदा हुआ नाम रूप। नाम रूप अर्थात जो विज्ञान है, जो आत्मा है, उसका शरीर धारण कर लेना ही नाम रूप है। नाम रूप का अर्थ है मन के साथ गर्भस्थ शरीर। नाम रूप से अभिप्राय भ्रूण के मानसिक एवं शारीरिक अवस्था से है। नाम रूप में दो शब्द हैं, नाम और रूप। दोनों को मिलाकर ही पंच स्कंध नाम रूप कहलाते हैं। पंच स्कंध का आशय है रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार और विज्ञान। फिर इस नाम रूप से क्या पैदा होता है? इस नाम रूप से पैदा होता है षडायतन। षडायतन मतलब आयतन मतलब आकार और षड मतलब छः, यानी कि छः आकार। कौन कौन? आंख, नाक, कान, जीवा, त्वचा और मन। ये छह इंद्रियां ही छह आयतन या षडायतन है। तो इन षडायतन से क्या होता है? इन षडायतन से जो छठी कड़ी है वह स्पर्श पैदा, वह है स्पर्श, और वो पैदा होती है। अर्थात कि जब एक बार इंद्रियां पैदा हो गई तो इंद्रियों का बाहरी वस्तुओं से स्पर्श होगा, और इस स्पर्श से क्या पैदा होगा? इस स्पर्श से सातवीं कड़ी अर्थात वेदना पैदा होगी। वेदना का आशय क्या है? वेदना का मतलब है कि सुख दुख की अनुभूति को ही वेदना कहते हैं। किसी चीज़ को हम जब अनुभव करते हैं तो उसके प्रति हमारी कुछ भावनाएं होती हैं जो पॉजिटिव या निगेटिव अर्थात सुख दुख या तटस्थ हो सकती हैं। ठीक है, इसी को वेदना कहा गया है। ये सातवीं कड़ी है। फिर इस वेदना से क्या पैदा होता है? इस वेदना से तृष्णा पैदा होता है। तृष्णा का आशय है विषयों के प्रति हमारी आसक्ति। तृष्णा तीन प्रकार की होती है। काम तृष्णा अर्थात सुख की इच्छा, भाव तृष्णा जीवित रहने की इच्छा, और विभव तृष्णा धन वैभव की इच्छा। और इस तृष्णा से क्या प्राप्त होता है? इस तृष्णा से उत्पन्न होता है उपादान।
उपादान का आशय है जगत की वस्तुओं के प्रति राग एवं मोह, अर्थात कि हम किसी स्पर्श, किसी इंद्रियों इंद्रियों का किसी चीज़ से स्पर्श होगा तो सुख दुख की अनुभूति होगी, जिसे वेदना कहते हैं। फिर वेदना से जो चीज़ हमें अच्छी लगेगी हम उससे जकड़ने का प्रयास करेंगे, जैसे कि चींटा जो है उसे मीठा अच्छा लगता है तो उससे जकड़ जाता है। वैसे ही आ, हम तृष्णा के कारण विषयों के प्रति हम आसक्त हो जाएंगे और उस आसक्त के कारण हमें उस चीज़ के प्रति राग या मोह पैदा हो जाएगा, जिसे हम उपादान कहते हैं, जो द्वादश निदान में नौवीं कड़ी है। फिर दसवीं कड़ी जो है वह भव है। भव का अर्थ है अब अब कुछ चीज़ें जो होती हैं जो हमें अच्छी लगेंगी वो तो हमेशा अच्छी लगेंगी, तो इस हम चाहेंगे कि उसे हमेशा हम उसका भोग करते रहें, तो भोग कर, लेकिन जीवन तो सीमित है, व्यक्ति मरेगा, तो हम चाहते हैं कि फिर से हम पैदा होकर उस चीज़ों का भोग करें। और ये डायरेक्टली नहीं होता, हमें डायरेक्ट हम ऐसा नहीं चाहते, बल्कि ये सबकॉन्शियस माइंड में वो चलता रहता है और हमारे आत्मा तक ही इसका संदेश जाता है कि हाँ हमें दोबारा पैदा होना चाहिए, क्योंकि हमें इस चीज़ को भोगने की और इच्छा पैदा हो रही है। तो जब इच्छा पैदा होगी तो हम सही में पुनर्जन्म लेंगे, सही में जन्म लेंगे, और और जब जन्म लेंगे तो फिर सारी जो ऊपर की ग्यारह ग्यारह कड़ी जो मैंने बताई, ठीक है, ग्यारह कड़ी, वो फिर से दोहराएगी और ये चक्र जो है अनंत काल तक चलता रहेगा और हम इस भव जरा मरण यानी कि जरा मरण और दुख के चक्र में फंसे रहेंगे। तो इस चक्र को ख़त्म करने का क्या उपाय है? इस चक्र को ख़त्म करने का उपाय है कि जो इसका जड़ है अर्थात अविद्या, उसको ही ख़त्म कर दिया जाए। एक बार उसको ख़त्म कर देंगे तो हम दुख, इस संसार के दुख से मुक्ति भी दे देंगे। और इसी यहीं पे भगवान बुद्ध की जो परियोजना है कम से कम मानसिक स्तर पे पूर्ण हो गई। मैं एक बार फिर दोहरा दूं कि ये जो बारह कड़ियाँ हैं भगवान बुद्ध की, यह दुख समुदाय में आती है और दुख समुदाय के तहत भगवान बुद्ध कारण बता रहे होते हैं कि दुख क्यों पैदा होते हैं, और इसी क्रम में वो बारह कड़ियों का की खोज करते हैं और ये हैं अविद्या, संस्कार, विज्ञान, नामरूप, षडायतन, स्पर्श, वेदना, तृष्णा, उपादान, भव, जाति और जरा मरण। तो इस माध्यम से हमने देखा कि भगवान बुद्ध ने किस तरीके से दुख को अविद्या से जोड़ा है और एक बार अविद्या खत्म हो जाएगी तो दुख भी खत्म हो जाएगा। और इसी अविद्या को खत्म करने के लिए भगवान बुद्ध ने क्या किया? भगवान बुद्ध ने चौथे आर्य सत्य, जिसमें उन्होंने कहा है कि हाँ दुख निरोध का मार्ग है, और उन्होंने अष्टांगिक मार्ग जो अभी हमने कुछ देर पहले दिया उसकी जिक्र किया है, जिसमें सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक अजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। मुझे लगता है कि इसे दोहराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि पीछे हम एक बार उसे देख चुके हैं, तो इसलिए उसे हम अब यहाँ नहीं दोहराएंगे। अर्थात एक तरह से भगवान बुद्ध क्या कर रहे हैं, उनका मुख्य प्रश्न यही है कि इस संसार में बहुत ज़्यादा दुख है और इस दुख का ख़त्म कैसे किया जाए। तो इस दुख को ख़त्म करने के लिए उन वो चार आर्य सत्य देते हैं कि दुख है, दुख समुदाय है, दुख का निरोध है और दुख निरोध का मार्ग है, ठीक है। और इसके माध्यम से वो बारह कड़ियों को दिखाते हैं कि कैसे दुख की उत्पत्ति होती है, कारण बताते हैं। और फिर वो बताते हैं कि हम एक बार अविद्या को ख़त्म कर देंगे, इससे हम डील कर लें तो हम दुख को भी ख़त्म कर देंगे। और इस तरह से वह उनका दर्शन का जो है एक तरह से मानसिक अंत हो जाता है। फिर उनके इस सिद्धांत को बाद के बौद्धों ने और आगे बढ़ाया और इससे नए नए सिद्धांत निकले। जैसे कि प्रतीत समुत्पाद में हम क्या देख रहे हैं? प्रतीत समुत्पाद में हम देख रहे हैं कि एक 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 वस्तु पे आलंबन लेके दूसरी वस्तु का उत्पन्न होना, यानी कि कार्य से कारण का उत्पन्न होना, ठीक है, यही प्रतीत समुत्पाद है। और प्रतीत समुत्पाद में हम देख रहे होते हैं कि विश्व की प्रत्येक घटना सकारण है, जगत में कुछ भी अकारण घटित नहीं होता। क्योंकि अगर अगर अकारण कुछ कोई चीज घटित हो गई तो फिर प्रतीत समुत्पाद का सिद्धांत ही गलत हो जाएगा ना। तो इसलिए अगर प्रतीत समुत्पाद को हम को मानते हैं तो हमें यह मानना होगा कि विश्व की प्रत्येक घटना सकारण है। और जब विश्व की प्रत्येक घटना सकारण है तो हमें क्षणिक अनित्यवाद को भी मानना होगा। अनित्यवाद का सिद्धांत यह कहता है कि संसार की प्रत्येक वस्तु अनित्य है, यानी कि क्षणभंगुर है। जैसे कि हम अनुभव भी करते हैं कि संसार की सारी वस्तुएं परिवर्तनशील हैं, ठीक है, तो इसे ही अनित्यवाद कहते हैं। अनित्यवाद के सिद्धांत कहाँ से निकला है? निकला है प्रतीत समुत्पाद के सिद्धांत से, जो जिसमें भगवान बुद्ध ने द्वादश निदान का सिद्धांत दिया है। तो इससे निकला है अनित्यवाद का सिद्धांत। और विश्व की सभी वस्तुएं क्षणिक हैं, क्षणभंगुर हैं, इससे अनित्यवाद का सिद्धांत निकला है। फिर इस अनित्यवाद से क्षणिकवाद का सिद्धांत निकला है। जैसे कि क्या है कि हम एक बार कह दिए कि कोई चीज़ अनित्य है, अर्थात कि अब हम ये कहें कि अब हमें क्षणिकवाद के सिद्धांत को भी इसलिए मानना पड़ेगा क्योंकि अगर हम कह दें कि कोई वस्तु जो है वो एक क्षण के लिए नित्य है तो अनित्यवाद का सिद्धांत का खंडन हो जाएगा ना। हम एक तरफ कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अनित्यवाद, हर एक वस्तु अनित्य है, तो यानी कि वो क्षण भर के लिए भी अगर नित्य हो जाएगी तो अनित्यवाद का सिद्धांत खंडित हो जाएगा। तो इसलिए अगर हम अनित अनित्यवाद को मान रहे हैं तो हमें क्षणिकवाद को भी मानना पड़ेगा। क्षणिकवाद का सिद्धांत कहता है कि संसार की प्रत्येक वस्तु हर क्षण प्रतिपल जिस छोटे से छोटे समय को भी हम सोच सकते हैं उस क्षण भी वह परिवर्तनशील है। यही क्षणिकवाद का सिद्धांत है। और इसी क्षणिकवाद सिद्धांत से निकलता है अनात्मवाद, यानी कि आत्मा जैसी कोई अस्थायी सत्ता नहीं होती है। क्यों? क्योंकि संसार की सभी वस्तुएं क्षणिक हैं, तो फिर आत्मा जैसी अस्थायी चीज़ तो हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि अगर आत्मा कोई अस्थायी चीज़ हो जाएगी तो क्षणिकवाद के सिद्धांत का खंडन हो जाएगा। तो अगर हमें क्षणिकवाद के सिद्धांत की रक्षा करनी है तो हमें क्या करना होगा? हमें अनात्मवाद को मानना होगा, यानी कि आत्मा जैसी नित्य या शाश्वत कोई चीज़ नहीं होती, बल्कि यह पंच स्कंधों जो पीछे हमने देखा कि रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार और विज्ञान का परिवर्तनशील संघात मात्र है। अर्थात कि जो आत्मा है वह शरीर, मानसिक चेतना, रंग, रूप, आकार इत्यादि का परिवर्तनशील संघात है। संघात मतलब एकीकरण, एकजुट होना, एकत्रीकरण, कंसोलिडेशन, ये है। और हम देखते भी हैं, जैसे हम प्रेक्षण करें तो व्यक्ति पैदा होता है, उसके आकार, रंग, रूप, सोच इत्यादि में परिवर्तन होता है, धीरे बढ़ा, बड़ा भी होता है और धीरे धीरे इसी तरह से आकार में परिवर्तन, सोच में परिवर्तन होते होते वो मृत्यु को भी प्राप्त हो जाता है। तो यह बात हमें सही भी लगती है, ठीक है। लेकिन फिर प्रश्न ये उठता है कि एक तरफ तो भगवान पुनर्जन्म को भी मानते हैं, क्योंकि अभी हमने द्वा-, द्वादश निदान में देखा कि किस तरीके से अविद्या जो है वह पुनर्जन्म को प्रेरित करती है और पूरा जो मानव जीवन है, मानव जीवन नहीं कहना चाहिए बल्कि पूरा, पूरे जीवों का जीवन इसी चक्र में फंसा रहता है, ठीक है। तो भगवान, ये प्रश्न जो है कि क्यों, कैसे एक तरफ तो भगवान आत्मा को भी नहीं मानते और दूसरी तरफ पुनर्जन्म को भी मानते हैं, और बिना एक अस्थायी आत्मा को माने कैसे हम पुनर्जन्म को कोई मान सकता है? यह प्रश्न है, क्योंकि जब अस्थायी कुछ है ही नहीं तो पुनर्जन्म भी नहीं होना चाहिए, खत्म कहानी आदमी की मृत्यु के साथ ही। तो इसका उत्तर यह है कि जैसे एक दिया जब बुझने वाला होता है तो दूसरे दिए को उसे प्रकाशित कर दिया जाता है, उसी तरह से जब एक संस्कार खत्म होने वाला है तो होता है तो तुरंत उसके ख़त्म होने के बाद से ही एक दूसरा संस्कार शुरू हो जाता है और इस तरह से पुनर्जन्म शुरू हो जाता है। ठीक वैसे ही जैसे एक दिया बुझने वाला होता है वैसे ही दूसरे दिए को जला दिया जाता है। तो इस प्रकार से बिना आत्मा के भी भगवान बुद्ध जो है वह पुनर्जन्म की सत्ता को स्वीकार कर पाते हैं। फिर अब यहीं से एक अंतिम प्रश्न बचा हुआ है कि शून्यवाद क्या है। हम देख रहे हैं कि संसार की प्रत्येक वस्तु अनित्य है और अनित्य है इसलिए क्षणिक भी है। तो अच्छा, ये एक बात, एक बात इस पे आप लोग विचार कीजिए कि क्या कोई वस्तु जो क्षणिक है उसके हम किसी गुण धर्म को पहचान सकते हैं क्या? किसी वस्तु के गुण धर्म को पहचानने के लिए हमें कम से कम एक क्षण के लिए उसे तो अस्थायी होना पड़ेगा। जैसे मैं कहूँ कि मेरे सामने जो वस्तु रखी हुई है उसका रंग लाल है, तो इसके लिए कम से कम उस एक वस्तु में, कम से कम उस वस्तु में एक क्षण के लिए भी वह लाल रंग दिखनी चाहिए, अस्थायी रूप से लाल रंग दिखनी चाहिए। अगर उस वस्तु में लगातार परिवर्तन हो रहा है हर एक क्षण, तो मैं कैसे अस्थायी रूप से कुछ कह पाऊंगा कि वह लाल ही है। यानी कि क्षणिकवाद जो भगवान का प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत है, इससे अपने आप जो है हम वस्तुओं की अस्थायी गुणधर्म तक नहीं पहुंच पाएंगे इस सिद्धांत के अनुरूप। और यहीं से एक नया सिद्धांत निकलता है जिसे शून्यवाद कहा जाता है। शून्यवाद का आशय है कि वस्तुओं का अपना गुणधर्म नहीं होता है, और होता भी होगा तो हम पहचान नहीं पाएंगे, ठीक है।
क्यों? क्योंकि वो हमेशा हर क्षण परिवर्तनशील है और जो चीज़ परिवर्तनशील है उसका हम गुणधर्म निर्धारित कर ही नहीं पाएँगे। कुछ भी हो जाए हम कर ही नहीं पाए पाएँगे, क्योंकि करने के लिए उसे कम से कम एक क्षण के लिए अस्थायी रहना पड़ेगा। और एक क्षण के लिए अस्थायी अगर वो हो जाए तो भगवान का पूरा सिद्धांत ही गलत हो जाएगा, प्रतीत समुत्पाद वगैरह सब। तो इसलिए हमें मानना पड़ेगा कि एक क्षण के लिए भी कोई वस्तु अस्थायी नहीं है और इसलिए आ, उस वस्तु के हम गुणधर्म को निर्धारित नहीं कर सकते। तो और यहीं से निकलता है शून्यवाद का सिद्धांत। इसके हिसाब से आ, यह कहता है कि वस्तु का अपना कोई गुणधर्म नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम जीवन में हम गुणधर्म निर्धारित करते हैं। जैसे कि पानी से प्यास बुझता है, ये भी तो पानी का एक गुणधर्म है, हम निर्धारित कर रहे हैं, ठीक है। जैसे जो सामने मेरी वस्तु है वह हरी, हरे रंग का एक जो है दरवाज़ा है, ये भी मैं उस दरवाजे का गुणधर्म जो है निर्धारित कर रहा हूँ। तो ये कैसे संभव है? एक तरफ तो प्रतीत समुत्पाद के सिद्धांत के हिसाब से गुणधर्म तय नहीं कर पा रहे हैं और दूसरी तरफ हम एक गुणधर्म निर्धारित करके अपना जो संसारिक जीवन है वो भी चला रहे हैं। तो वो इसलिए संभव है क्योंकि जो गुणधर्म निर्धारित है ना, वो उस वस्तु का गुणधर्म नहीं है, बल्कि हम उस गुण को उस वस्तु पे आरोपित कर रहे हैं। यह कृत्रिम गुणधर्म हम उस पर आरोपित कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि सांप, सांप जो है वह विषैला होता है, लेकिन अगर कोई सांप से पूछे कि क्या सही में तुम विषैला होते, विषैला होते हो, तो वो इसका क्या उत्तर देगा? वो उसका जीवन है, वो अपना जी रहा है वैसे ही जीवन। जैसे उस हिसाब से तो मानव से विषैला कोई प्रजाति ही नहीं होगी। इसने लगभग आधे से अधिक जीवधारियों को पृथ्वी से समूल विनाश कर दिया और हम लोग छठे विलोपन, सिक्स्थ एक्सटेंशन के कगार पे पहुंच गए। तो ये तो व्यक्तिगत गुण धर्म है ना, जो हम दूसरे उस पर आरोपित कर रहे हैं अपने कार्य के अनुसार, ठीक है। जैसे पानी से प्यास बुझता है, पानी से जो है हमारी प्यास बुझती है, ख़त्म होती है। ये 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 पानी का गुणधर्म नहीं है, पानी जैसा है वैसा है, ये हम लोगों ने उस गुण, उस पे गुण को आरोपित किया है, ठीक है। तो यही शून्यवाद के थ्रू समझाना चाहते हैं माध्यमिक माध्यमिक योगाचार के जो सिद्धांतकार हैं वो समझाना चाहते हैं कि शून्यवाद हर एक तरह के दृष्टिकोणों का अंत है, ठीक है। कि इस संसार में जो भी दृष्टिकोण है वह उस वस्तु के दृष्टिकोण नहीं होते जिसके बारे में बात हो रही है, बल्कि वह व्यक्ति के दृष्टिकोण होते हैं जो व्यक्ति बात कर रहा होता है। और यही शून्यवाद कहता है। शून्यवाद के सिद्धांत को नागार्जुन ने दिया था, जो चौथी शताब्दी के थे। तो हम लोगों ने शून्यवाद को भी समझा। अगर इसमें आप लोगों को कोई दिक्कत हो, मुझे शून्यवाद बहुत ही क्लिष्ट कॉन्सेप्ट है, तो हो सकता है कि कई, कई लोगों को।